अब हम करें एक नए तरीके का capital adjustment जिसके अंदर जो पार्टनर जा रहा है उसको जो भी अमाउंट देना है वो बचे हुए पार्टनर इस तरीके से लाएंगे कि उनका प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो मतलब उनका कैपिटल प्रोपोर्शनेट हो जाए। कैसे? अजीब लग रहा है, कोई बात नहीं, करते हैं। देखो N D A five is to three is to seven उनकी प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो है। एन रिटायर हो रहा है फर्म से, डी और ए का रेशियो है two is to three. Adjusted capital account of D and A shows a balance of 33,000 and 70,500. ये जो एडजस्टेड कैपिटल अकाउंट होता है उसका मतलब क्या, सारे एडजस्टमेंट्स होने के बाद revaluation, reserve, all that adjustment done and then these are the balances left. ये दो बैलेंसेस लेफ्ट है उनके बैलेंसेस होने के बाद। अब टोटल अमाउंट जो एन को देना है वो है 90,500. This amount to be paid by D and A in such a way that their capitals become proportionate to their new profit sharing ratio. चलो अब देख लेते हैं कैसे करना है। एन डी ए, ठीक है, एन को हमें देना है अमाउंट 90,500, ये हमें पे करना है। डी और ए का जो बचा हुआ बैलेंस है वो ये है 33,7500। मतलब देखा जाए अगर सोचें ये उनके बैलेंसेस हैं ऑलरेडी, ये वो अमाउंट लाने वाले हैं, ये वो अमाउंट लाने वाले हैं, तो ऑब्वियसली डी और ए की जो टोटल कैपिटल होगी वो क्या होगी, डी एंड ए की टोटल कैपिटल क्या होगी आफ्टर जब वो ये लेकर आ जाते हैं पैसा जो उनसे मंगवाया गया है वो, तो ये होगी 33,000 प्लस 7500 प्लस 90,500। सिंपल है, उनके जो कैपिटल के बैलेंसेस है वो प्लस जो वो लेकर आने वाले हैं वो, तो वो टोटल कैपिटल हो जाएगी दोनों की 0 1 4 हो गया यहाँ पे 10 19 19, मतलब वन लाख नाइन्टी फोर उनकी कैपिटल हो जाएगी जिसे वो चाहते हैं न्यू प्रॉफिट शेयरिंग रेशो में। न्यू प्रॉफिट शेयरिंग रेशो इनकी कितनी थी, टू इज टू थ्री, तो इसे टू इज टू थ्री में बांटना पड़ेगा। One lakh ninety four thousand into two by five, cut करते हैं थ्री, यहाँ पे four four eight eight double zero, thirty eight eight hundred into two, that will be zero zero six one seven seventy seven six hundred. और कैलकुलेट करेंगे थ्री बाई फाइव को भी, one nine double triple zero into three by five, again ये तो सेम ही रहने वाला है, zero zero four two six two nine plus that will be eleven, तो 1,16,400 ये इनकी नई कैपिटल है। तो हम क्या करेंगे, डी और ए की जो नई कैपिटल है पहले वो लिख लेंगे, seventy seven six hundred, one one six four double zero. अब इसमें से उनकी ओल्ड कैपिटल को माइनस कर देंगे, ओल्ड कैपिटल को माइनस कर दे, कर दिया, जो अमाउंट आएगा वो लेकर आने वाले हैं। So this is 9 5 and this is 4। So ये अमाउंट लेकर आने वाले हैं दोनों पार्टनर्स, ठीक है। अब अगर हमें एंट्री करनी है कि कितना लेकर आ रहे हैं, कैसे दे रहे हैं, तो हम एंट्री कर सकते हैं। कैसे? बैंक अकाउंट हमारा डेबिट हो जाएगा। बैंक अकाउंट डेबिट कितने से? ये दोनों अमाउंट से, बेसिकली 90500 से जो हमने मंगवाया उनसे, to D's capital to A's capital. D से कितना मंगवाया? Four four six double four, that is four four six double zero and this is four five nine double zero. Calculate करके देख लो, इट विल बी गुड। देन देना किसको है? एन को देना था, एन्स कैपिटल खत्म हो रही है हमारी, टू बैंक पेमेंट जा रहा है पूरा ninety thousand five hundred, ninety thousand five hundred. So we are done with the entry. तो क्या किया हमने, हमने क्या किया, जब उनकी कैपिटल पड़ी है, एडजस्टेड कैपिटल निकाली हुई है, जितना मंगाना है उसको उस कैपिटल में ऐड कर दो, ये आ गया, इसको नए प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो में बांट दो, ये नई कैपिटल आ गई, नई में से ओल्ड माइनस कर दो तो पता चल जाएगा कितना कैश मंगाना है। इसके बाद हम नेक्स्ट वाला सम करेंगे, last sum adjustment of capital में कुछ अमाउंट हम बैंक में छोड़ने भी वाले हैं, उसके बाद का एडजस्टमेंट प्रोपोर्शनेट जो लेकर आना है वो करने वाले हैं, but that will be ultimate full fledge sum.